और वैसे ही निकल गया शायद ये, या थोड़ा सा अटक रहा है। एक मिनट रिवर्स में टक्कर मारता हूँ पेड़ से। तो लास्ट टाइम मैंने इस वाले घर का काम स्टार्ट किया था और इस वाले घर में बेसिक तो मैंने काम कंप्लीट कर लिया था। उसके बाद मैंने यहाँ पे डेकोरेशन के लिए काफ़ी सारे आइटम लगा दिए हैं जो सामने दिख रहे हैं। यहाँ पे मैंने काफ़ी सारे गमले वगैरह लगाए हैं और कुछ COWS के जो है स्टिकर वगैरह दीवार पे लगाए हैं। बट अभी जो है इनके काम करने के लिए मेरे पास वुड प्लैंक्स खत्म हो गया है और मेटल पीसेस भी चाहिए, कंक्रीट भी चाहिए। और आज जो है काफ़ी सारे मेटल पीसेस, कंक्रीट और वुड प्लैंक लाने पड़ेंगे क्योंकि खाली घर का काम भी कंप्लीट नहीं करना है और बाकी काम भी कंप्लीट करने हैं। जैसे अपने ये वाला COW BARN है, इसमें भी थोड़े से चेंजेस मैं कर रहा हूँ। इसमें साइड में मैं ये एक्सटेंडेड ऐसे रूफ टाइप की से बना रहा हूँ जिससे कि अपनी COWS जब ये बाहर घूमती रहती हैं तो ये इसके नीचे आके बैठ सकें और यहाँ पे धूप से और बारिश से बच सके। ऐसा ही सेम टू सेम मैंने इस साइड बना दिया है। और COW BARN के अंदर मैंने थोड़ा सा ये फ्रेम लगाया है सपोर्ट देने के लिए, क्योंकि यहाँ पे जो है ऊपर छत नहीं थी और यहाँ पे छत बन भी नहीं पा रही थी, तो यहाँ पे ये वाला फ्रेम मैंने लगा दिया जिससे थोड़ा सा पिलर का काम कर रहा है ये, और ऊपर यहाँ पे जो है छत लग सकती है। और इसके अलावा जो है आज PIG सेल करने पड़ेंगे काफ़ी सारे, क्योंकि काफ़ी सारा खर्चा होने वाला है, काफ़ी सारा काम मैं करने वाला हूँ। और ये जितने हनी बीज के हाइव्स हैं ये भी जो है कंप्लीट करने हैं, इनके लिए काफ़ी सारे वुड प्लैंक चाहिए, मेटल तो दो दो चाहिए, मेटल तो ज़्यादा नहीं चाहिए। और इधर की साइड यहाँ पे मुझे इनके लिए जो है ग्रेन भी लगानी है ताकि ऑटोमेटिकली खाना यहाँ पे आता रहे। और ये फिर से मुर्गे मुर्गियाँ रेस्ट इन पीस हो गए क्या? मैंने इनको खाना डाला तो था, ये सारा सारा खाना खा गए। इतना खाना तो घोड़ा भी नहीं खाता, ये इतना खाना खा गए। खाना तो है, इसमें तीन के जी है, पानी भी है, तो इनको हुआ क्या? अभी तो ये ठीक थे, थोड़ी देर पहले मैंने देखे थे। और ये तो सारे के सारे फिर से रेस्ट इन पीस हो गए हैं। तो पहले मैं इनके लिए यहाँ पे ग्रेन मील का लगा ही देता हूँ, क्योंकि इधर जो मैं ग्रेन मील का लगाऊंगा इससे जो है घोड़े को भी खाना मिलता रहेगा और पानी भी मिलता रहेगा दोनों को, मतलब घोड़ों को भी और चिकन्स को भी। तो ग्रेन मिल यहाँ बना देता हूँ। और इसका पहले जो है चेक कर लेता हूँ इसकी रेंज कितनी है। इसकी रेंज यहाँ तक आ रही है, तो ये CHICKEN कूप तो पूरा का पूरा कवर हो जाएगा। और एक बार जो है HORSE मान भी देख लूँ, ये इधर से जो है चढ़ ही नहीं पा रहा, यहाँ से ऊपर चढ़ना पड़ेगा। इधर चढ़ के ऐसे जाके अब जो है पार करता हूँ इसको। और एक बार रेंज का मुझे पहले कंफर्म करना पड़ेगा, तभी मैं यहाँ बनाऊँगा। वैसे रेंज तो यहाँ भी सारी कवर हो रही है, HORSE BARN के यहाँ तक तो आ ही रहा है, तो ठीक है, ये सारा सारा कवर कर लेगा। तो इसकी रेंज का ये वाला बंद कर देता हूँ। और इसके साथ में लगाना है एक मुझे जो है ये विंड मिल, जिससे पानी सप्लाई होता रहे। ये विंड मिल हो गई और सही बनी है ना, हाँ इस साइड को ही बनी है, ठीक है। तो इन दोनों के लिए अभी देख लूँ, वैसे तो पचास कंक्रीट और एक सौ पच्चीस मेटल पीस चाहिए और इसके लिए एक सौ पचास मेटल पीस चाहिए। तो मेटल पीस तो आज मैक्सिमम टू मैक्सिमम जितने मैं ला सकता हूँ, जितना मेरे पास बैलेंस है उतने ही लाने पड़ेंगे, क्योंकि मेटल पीस की रिक्वायरमेंट काफ़ी ज़्यादा है। जो मैंने सामने गमले लगा के बनाने के लिए, उनके लिए भी काफ़ी सारे मेटल पीस चाहिए। और इस घर के अंदर ही मैंने थोड़ा सा चेंज किया है, वो भी मैं दिखा देता हूँ। वैसे तो जो है इस घर के लिए वुड प्लैंक भी काफ़ी सारे चाहिए, क्योंकि विंडोज़ का काम अभी रह रहा है, विंडो नहीं बनी है। ये यहाँ पे किचन का भी मैंने जो है बंद कर दिया है, मतलब सेपरेट कर दिया है यहाँ से, पहले पूरा ओपन था। ये इसके लिए एक वुड प्लैंक चाहिए, एक वुड प्लैंक तो पड़ी भी होगी यहाँ पे कहीं।
बिल्कुल ही खाली हो चुकी हैं, एक भी वुड प्लैंक नहीं पड़ी है। तो ये जब ऊपर का बन जाएगा तब यहाँ पे जो है नीचे मेरे पास ऑप्शन है कि मैं यहाँ पे गेट लगा सकता हूँ, ये गेट वाले फ्रेम है, या फिर इन्हें ऐसी ओपन छोड़ सकता हूँ। तो फिलहाल तो मैं ओपन छोड़ने की सोच रहा हूँ, थोड़ा सा सही लगेगा ऐसे फ्रेम लग के। और अंदर तो वैसे मैंने कुछ ज़्यादा चेंज किया नहीं है, इधर का पेंट वेंट का काम भी देखना है। पेंट का काम तो बाद में ही होगा, पेंट का काम मुझे लग नहीं रहा जल्दी से होगा, क्योंकि यहाँ पे गमले काफ़ी सारे हैं। एक गमले के लिए दस वुड प्लैंक चाहिए, एक कंक्रीट चाहिए और दो मेटल पीस चाहिए। और ये गमले यहाँ पे मेरे को लग रहा है पंद्रह सोलह तो इधर हैं और इधर भी हैं, आराम से दस तो हैं और ऊपर भी हैं। और ऊपर एक मिनट चढ़ लेता हूँ यहाँ से जो है ऊपर थोड़ा सा दौड़ के आना पड़ेगा तब चढ़ पाऊँगा। ये ऊपर चढ़ ही नहीं पा रहा, नीचे से ही आना पड़ेगा। तो ऊपर यहाँ पे भी गमले लगाए हैं, तो ये भी दस गमले होंगे। तो तीन सौ साढ़े तीन सौ वुड प्लैंक तो मेरे को इन्हीं गमलों के लिए चाहिए। और इधर मैंने खिड़कियाँ लगाई हैं, एक खिड़की के लिए पाँच वुड प्लैंक चाहिए, तो खिड़कियों का काम भी कंप्लीट करना है। और फिर यहाँ पे देखेंगे अंदर भी शायद कुछ गमले वगैरह या डेकोरेशन के आइटम लगा दूंगा, या फिर मेरे पास और COWS वगैरह वाले स्टिकर हैं वो मैं लगा सकता हूँ। जैसे एक तो ये वॉल पिक्चर है, ये वॉल पिक्चर यहाँ लगा ही देता हूँ कहीं पे ना, इधर खाली खाली लग रही है ये वाली वॉल्स, यहाँ बीच में लगा देता हूँ। एक COWS वाली वॉल डेकोरेशन है ये वाली, ये लगा देता हूँ। ये यहाँ से नीचे से लगानी शुरू करता हूँ, इसको थोड़ा ऊपर करते हुए लेके जाता हूँ ऐसे। तो ये COWS का हो गया। और इस साइड जो है एक और स्टिकर है, ये टांग देता हूँ वॉल डेकोरेशन वाला, तो थोड़ा ऊपर करके टांगता हूँ। तो यहाँ पे ये बन जाएंगे तो थोड़ा सही सा लगेगा, अभी खाली खाली लग रहा है। और अभी तो गेट वगैरह भी यहाँ के लगाने हैं। और अभी जो है सुबह के ग्यारह बजने वाले हैं और अंधेरा इतना हो गया जैसे रात होने वाली हो, और बारिश हो रही है, इस वजह से ऐसा मौसम है। अभी बैलेंस जो है four thousand three hundred dollar है, वैसे काफ़ी सारा सामान आ सकता है। और एक और काम भी करना है कि यहाँ पे जो है काफ़ी सारी गोट्स हो चुकी है और गोट्स से जो है काफ़ी सारा मिल्क मिल रहा है, तो मिल्क मैं यहाँ पे निकाल रहा हूँ। और मेरे पास MACHINE एक ही है, तो ये वाली MACHINE तो मैं अब यहाँ पे परमानेंटली रखने वाला हूँ, क्योंकि गोट्स का मिल्क निकालने के लिए चाहिए ही होती है। और वैसे मैंने गोट्स का मिल्क आज निकाला नहीं है, निकाल भी लेता हूँ। और ये गोट मिल्क पे जो है ऊपर से अलग से बने आने लग गया, जैसे अभी थर्टी सिक्स लीटर लिखा हुआ है तो उसके ऊपर गोट बनी आ रही है। और इस वाली गोट का तो निकल गया, काफ़ी कम मिल्क देती है ये। और अब दूसरे वाली में ये भी गोट ही है, और अभी इसमें थर्टी सिक्स लीटर है, इस पर लगाऊंगा तो पाँच लीटर और देगी, फोर्टी वन लीटर हो जाएगा। हाँ फोर्टी वन लीटर हुआ, खाली पाँच लीटर ही मिल्क देती है। तो ऐसी एक MILKING MACHINE मुझे अब जो है COW BARN के लिए अलग से लेके आनी पड़ेगी, क्योंकि अब दो MILKING MACHINE चाहिए। COW BARN में भी काफ़ी सारी COWS है तो वहाँ पे भी मिल्क निकालना होता है, और यहाँ पे COWS तो काफ़ी ज़्यादा ही हो गई है। तो यहाँ पे एक परमानेंटली MILKING MACHINE ला के रखनी है और दो तीन कैन लेके आनी है उसके लिए मिल्क निकालने के लिए। तो आज जो है काफ़ी सारी शॉपिंग करनी पड़ेगी। तो अभी एक काम करता हूँ, जितने बड़े बड़े पिक्स हैं सबको भर लेता हूँ, इन सब पिक्स को सेल करना ही पड़ेगा, क्योंकि ऐसे तो जो है बैलेंस कम पड़ जाएगा। और अभी जो है ये सामने वाला ही मेरे को सबसे बड़ा दिख रहा है। आज आप बाहर आ, बाहर भागने की लग रही थी ना, आज आने का बाहर।
ये छोटे वाले को रोक लेता हूँ। वो सारे के सारे रेडी हो गए बाहर भागने के लिए। और अभी मुझे एक PIG यहाँ बाहर घूमते हुए दिखाता है, वो तो मैंने जो है इसी ट्रांसपोर्ट ट्रेलर के अंदर भर दिया कि उसको पकड़ के जो है क्या यहाँ पे लेके आऊँगा, इसको यहाँ ही डाल देता हूँ, बेच के तो आना ही है। और वो छोटा था, ज़्यादा बड़ा तो था नहीं, बट इधर घूम रहा था तो मैंने सोचा ईजी है, इसको अंदर ही भर देता हूँ। ये रहा सामने है और ये दूसरे वाला हो गया। और अब जो है तीन और चाहिए। ऐसे मैं इस ट्रेलर को यहाँ से निकाल ही लेता हूँ, उधर ही जाके पार्क कर लेता हूँ, ईजी रहेगा। ये वाली गाड़ी लेके जानी है। बट एक काम करता हूँ ना, आज मैं ना ये वाली गाड़ी लेके नहीं जाता। इस वाले ट्रेलर में सिर्फ चार ही PIG आते हैं, उसे चलाने में जो है काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है। तो इसको बाहर निकालता हूँ, इसको ले चलता हूँ इस वाले ट्रक के अंदर। इस वाले ट्रक को चलाने में भी आसानी रहती है और उसमें भी जो है चार ही आ पाते हैं। तो ये आ गया इस ट्रक के अंदर और इस ट्रक को स्टार्ट करके इसको निकाल लूँ, ये सही है। उस ट्रेलर को मैं लास्ट टाइम जब लेके गया था तो काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हुई थी, हैंडलिंग इतनी बेकार है, वो वाली गाड़ी जो है स्लिप ही होती जाती है उसके साथ। यहाँ पे इसमें फटाफट से तीन PIG और लोड कर लेता हूँ। ये बाहर भागने की लग रही है, आ फटाफट फटाफट से जा इसके अंदर, तू भी आ चल। और किसको आना बाहर, आओ अपने आप आओ, मैं खींच के नहीं ला रहा, अपने आप ही आओ। ये तो वहीं खड़े खड़े मून वॉक किए जा रहे हैं, आगे आ नहीं रहे। आओ अब आओ, क्या हो गया, गेट खुले हुए हैं, भागो। अब नहीं भागेगा एक भी। ये थोड़ा सा लग रहा है दिलेर सा, आ जा घुस जा इसके अंदर, चल तुम रहो अब यहाँ पे, अब खुद ही बाहर नहीं निकल रहे। तो चार PIG हो गए, चार PIG काफ़ी हैं, चार PIG से अभी जो है चार हज़ार तीन सौ बैलेंस तो है ही, और पंद्रह सौ सोलह सौ इनसे मिल जाएगा तो अभी का काम चल जाएगा। और इसी ट्रक के अंदर भर लाऊंगा वुड प्लैंक। तो अभी मैं इनको यहाँ ले आया हूँ और इनका चला मैं पोक रेडी कर लूँ, और पोक रेडी करने के लिए मुझे इनका काम तमाम करना पड़ेगा। तो इनका पोक तो रेडी कर लिया है और अब बस अंदर जाके सेल कर देना है। अंदर जाके देखता हूँ उनके कितने मिलते हैं। और वैसे पोक सॉसेज पे मल्टीप्लायर मिल रहा है, बाकी नॉर्मल पे तो मल्टीप्लायर नहीं मिल रहा। और पोक के पीसेस हो गए एटी थ्री, चौबीस सौ नब्बे डॉलर हो गए, सही अमाउंट मिल गया। और ये दो पीस क्यों कैसे रह गए, ये अलग से आ रहे हैं। Six thousand eight hundred fifty one dollar हो गया। तो अभी देख लेता हूँ कोई और पीस यहाँ पे रह ना गया हो, अलग से रह गए हैं कुछ पीस, मुझे लग ही रहा था ट्रक थोड़ा सा आगे खड़ा हो रखा है, इनको उठा के जो है इधर रख देता हूँ। इनके भी तो अभी जो है मुझे तीन सौ चार सौ डॉलर मिल ही जाएंगे। और इसको इस निशान के ऊपर रखता हूँ, इसके बाहर रहेगा तो अंदर स्क्रीन पे आएगा नहीं सेल करने के लिए। इनके दो सौ सत्तर डॉलर और मिल गए, तो सात हज़ार डॉलर बैलेंस हो गया। तो लग रहा है काम हो जाएगा आज काफ़ी सारा। सात हज़ार डॉलर में तो जो है काफ़ी सारे वुड प्लैंक आ जाएंगे। अब इसी ट्रक को लेके चलता हूँ हार्डवेयर स्टोर पे और वहाँ से देखता हूँ उसमें कितने वुड प्लैंक है ये मैं लोड कर पाता हूँ, क्योंकि वुड प्लैंक तो जितने आ जाएँ उतने ही चाहिए मुझे। तीन सौ आ जाएँ, चार सौ आ जाएँ या पाँच सौ तक भी आ जाएँ। और ये ट्रक जो है यहाँ से जंप करने में ही सीधा जाके लगा नीचे, मुझे लगा ये रुक जाएगा बट रुका नहीं, निकल गया। और इस ट्रक की हैंडलिंग फिर भी ठीक है इस ट्रक के साइज़ के हिसाब से। स्टार्टिंग में तो उसकी हैंडलिंग काफ़ी ख़राब थी, पर धीरे धीरे शायद थोड़ी इंप्रूव हो रही है।
अभी तो सही हैंडल कर पा रहा हूँ मैं इस ट्रक को, या फिर मुझे ही ये ट्रक चलाना आ गया। तो ऐसा लग रहा है मेरे को ये ट्रक का जो है कंट्रोल करना आ गया है, या फिर कुछ और इस ट्रक में चेंजेस हुए हों, ये थोड़ा सही से हैंडल हो रहा है। चलो इसको यहाँ ही पार्क करके अब जो है सामान परचेस करना शुरू करता हूँ। सारा का सारा बैलेंस खर्च करना है आज, बैलेंस कम ही पड़ेगा, पूरा भी नहीं पड़ने वाला। तो अभी सबसे पहले तो वुड प्लैंक ऐड करता हूँ। वुड प्लैंक पचास आ पाएंगे एक ऑर्डर में, तो चार सौ हो जाएंगे। तो ये हो गए सोलह सौ डॉलर के। उसके अलावा मेटल पीसेस का ये पचास वाला डब्बा, कंक्रीट का भी पचास के जी वाला बैग, और एक MILKING वाली MACHINE. MILKING वाली MACHINE इधर मिलेगी भी या नहीं मिलेगी, जनरल स्टोर पे मिलेगी, यहाँ तो दिख नहीं रही MILKING वाली MACHINE. यहाँ पे मिल्क कैन दिख रहे हैं, तो मिल्क कैन और MILKING MACHINE एक साथ ही ले आऊँगा। और एक मुझे लॉन मूवर लेना है, ये काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, बट ये यहाँ से ऐसे जाएगा नहीं, ये मैं जो है इस वाले ट्रेलर पे लोड करके लेके जाऊँगा। तो इसके लिए मुझे दूसरे वाला ट्रेलर लेके आना पड़ेगा, या फिर बड़े वाला ट्रेलर भी है मेरे पास, यह ले आऊँगा, इस पर लोड करके ले जाऊँगा इसे। और इस पर भी वैसे मैं ट्राई कर सकता हूँ, अभी ट्राई कर लेता हूँ अगर मैं यहाँ वुड प्लैंक नीचे लगा के रैम बना पाऊँ तो। और मेटल पीसेस तो मेरे को काफ़ी सारे चाहिए, मेटल पीस तो काफ़ी ज़्यादा महंगे आते हैं, एक में पचास हैं। अभी मैं छः बॉक्स ले लेता हूँ उसके, तीन सौ मेटल पीस शायद काम चल जाएगा। और कंक्रीट के भी मेरे को चार तो चाहिए ही, और तीन सौ में काम नहीं चलेगा क्योंकि काफ़ी सारे मेटल पीस तो मेरे को उसी के लिए चाहिए, ग्रेन मिल के लिए और विंड मिल के लिए। तो ये एटलीस्ट आठ तो लेने ही पड़ेंगे, और आठ में ये तो ज़्यादा हो गया, अपने जितना बैलेंस है उससे भी ज़्यादा चला गया, ये सात हज़ार छः सौ डॉलर पहुँच गया है। कंक्रीट के बैग अगर मैं कम कर दूँ, दो कर दूँ तो शायद काम चल जाएगा, सेवेंटी वन हंड्रेड डॉलर के अंदर आ गया। और लॉन मूवर मुझे अभी लेना ज़रूरी है, वैसे तो मैं इसको हटा सकता था बट नहीं हटाऊंगा। ये इसलिए चाहिए क्योंकि जो है काफ़ी ज़्यादा घास हो चुकी है, और जहाँ पे मैंने गोट्स रखी हुई है वहाँ पे तो बहुत ही ज़्यादा घास हो रही है। उन गोट्स के जो छोटे छोटे BABY गोट्स हैं वो जो है दिख ही नहीं रहे हैं वहाँ पे, तो इसलिए जो है वहाँ से घास हटानी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो अभी सारे सामान को लोड करता हूँ इसके अंदर। तो यहाँ पे मैंने छोटा सा एक रैंप तो बना दिया है, ये जो है मैंने मेटल पीस यूज़ करके और ये वाले वुड प्लैंक यूज़ करके एक रैंप तैयार करने की कोशिश करी है। हो सकता है इसके थ्रू जो है चढ़ जाए अपना लॉन मूवर ऊपर, और लॉन मूवर इससे ऊपर चढ़ गया तो मेरे को दोबारा से नहीं आना पड़ेगा, नहीं तो इस लॉन मूवर के चक्कर में मुझे स्पेशली वो वाली गाड़ी और ट्रेलर लेके आना पड़ेगा इसको ले जाने के लिए। अभी एक बार ट्राई करके देख लेता हूँ, चढ़ जाएगा जहाँ तक है ये। मैंने एक बार पहले भी ऐसे किया है, बट उस टाइम ट्रेलर था दूसरे वाला, ये ट्रक नहीं था। तो अब ट्रक में भी जो है ऐसे ही रैंप बना के इसे चढ़ा के देख लेता हूँ। यहाँ से पहले यहाँ ही से चढ़ जाए, तो पहले इसको थोड़ा सा सही से कर लेता हूँ। इसके दोनों टायर जो है मेटल पीस के ऊपर आने चाहिए। थोड़ा पीछे से लेके आता हूँ तेज़ चलाते हुए, ऐसे तो चढ़ नहीं पा रहा। इसकी पावर भी तो काफ़ी ज़्यादा कम है।
अब यहाँ पे आके अटक गया। तो थोड़ा सा मेरे को ना इस वाले रैम को लंबा करना पड़ेगा। ये जो है ना यहाँ से थोड़ा सा एक्सटेंड कर देता हूँ इसको। बस अब तो ये चढ़ जाना चाहिए, अब तो मैंने काफ़ी एक्सटेंडेड कर दिया है। इधर जो है ना दो मेटल पीस रख देता हूँ उसके ऊपर चढ़ने के लिए, क्योंकि ये थोड़ा सा ऊंचा हुआ है। और एक मेटल पीस मुझे यहाँ पे भी लगाना पड़ेगा। इधर एक लगा दिया और एक इधर लगा देता हूँ, दो हो गई और एक इधर लगाना पड़ेगा। इधर तो ये कंक्रीट वाले बैग लगा देता हूँ। ये कंक्रीट वाले बैग थोड़े से ऊंचे हैं, इनसे ही चढ़ पाएगा। मेटल पीस का ये वाला बॉक्स ही लगाना पड़ेगा, ये थोड़ा नीचे है। दूसरे वाला तो आ ही नहीं रहा, एक से एक काम चला लेंगे। और यहाँ पे बारिश का क्या है कि मतलब बारिश कभी भी हो जाती है, तो बारिश का तो ऐसा है कि कुछ काम नहीं है तो चलो बरसना शुरू कर देते हैं। अब मैं इसको चढ़ाने की कोशिश कर रहा था, इधर बारिश हो रही है, अभी धूप निकल रही थी। हाँ इससे चढ़ गया, अपना बन गया काम। और यहाँ पे क्यों अटक गया ट्रक के अंदर, ये क्या सीन है? एक मिनट उतार के इसको थोड़ा सा पहले जो है ना हिलाना पड़ेगा, तभी निकल जाएगा। ओ भाई क्या कर रहा है, इतने ऊपर क्यों जा रहा है? फिर फंस गया ट्रक के अंदर। ये कैसे फंसा है, ये इसमें घुस गया क्या अंदर? तो ट्रक को पीछे करता हूँ तब तो शायद निकल जाना चाहिए। अब ट्रक को अगर मैं आगे करूँ आगे करूँ तो ये गिर ही गया। तो ये तो हद हो गई, हल्का सा ही रह गया था काम तो अपना सही हो गया था। अभी फिर से ट्राई करता हूँ। थोड़ा सा मेरे को यहाँ पे ट्रक में भी कुछ लगाना पड़ेगा, थोड़े वुड प्लैंक वगैरह। और कुछ वुड प्लैंक तो ट्रक के ऊपर भी आ दे रखे हैं इन्होंने। अब कहाँ तक आ गया ट्रक, अब तो चढ़ जाना चाहिए। अब थोड़ा पीछे कोई आ गया, आ गया इसके अंदर। तो इसके अंदर जो है सही तरीके से लोड हो गया है। अब बस पीछे इसके वुड प्लैंक लगा लूँ, यहाँ पे जगह भी तो चाहिए, वुड प्लैंक तो लेके जाने हैं। और वुड प्लैंक तो अभी यहाँ पे इसके ऊपर ही आ जाएंगे। तो ज़्यादातर सारा सामान तो आ गया, बस ये सात आठ वुड प्लैंक्स रह गए, इनके लिए जगह नहीं बची। और अब यहाँ पे और सामान आ नहीं रहा है, तो इतना सामान जो है इसी को लेके चलता हूँ। और दो तीन वुड प्लैंक तो इस ट्रक के ऊपर भी हैं। ये अगर अपने रेंज तक पहुँच गए ठीक है, नहीं तो रास्ते में गए तो बाद में उठा लूँगा। वैसे ये रेंज तक पहुँचेंगे नहीं, ऊपर से जो है गिर ही जाएंगे। और ये ऊपर वाले वुड प्लैंक गिर ही गए, ये यहाँ तक पहुँच ही नहीं पाए। और सबसे पहले मुझे काम करना है यहाँ पे COW BARN वाला, तो COW BARN की यहाँ ही रोकता हूँ और इधर ही जो है अनलोड करूँगा इस वाले लॉन मूवर को। अनलोड करने के लिए तो कोई ज़रूरत ही नहीं है। ये लॉन मूवर गया कहाँ पे? खड़ा तो मैंने यहीं पे किया था। और ये कुछ मुझे ऐसा क्यों लग रहा है जैसे इसके अंदर घुस गया हो यहाँ पे। यहाँ कैसे घुस गया, ये कौन सा ग्लिच है? अभी एक मिनट पहले सारा सामान अनलोड कर लेता हूँ, तब देखता हूँ। गिरा तो नहीं है रास्ते में, मैं देखता तो आ रहा था। ये सारे सामान को यहीं अनलोड करना है मेरे को, इधर ही चाहिए।
तो इधर मेरे को लग तो रहा है लोन मूवर है इसके अंदर। हाँ है। और ये कहाँ पे है? बैठ तो मैं इसके ऊपर गया। ओ, ये कैसे खड़ा हुआ है? घूम ही गया पूरा का पूरा। मैंने उधर को फेस के खड़ा किया था और ये पूरा इधर को ही हो गया। और ये अब इसमें फिर से फंस गया ट्रक के अंदर। चलो दिख तो गया, कम से कम लॉन मूवर कहीं रास्ते में गिरा तो नहीं है। पहले तो मुझे ये हुआ था कि कहीं ये रास्ते में ही गिर गया। अब इसको यहाँ से निकालने का तरीका तो है मेरे पास, इसको बस उछाल देना है ऐसे। और अब बस इससे बाहर निकालने का ट्राई करता हूँ, नहीं निकल रहा अभी भी। चलो अभी से जो है थोड़ी देर में निकालता हूँ। पहले मैं यहाँ पे COW BARN वाला काम कंप्लीट कर दूँ क्योंकि बारिश हो ही जा रही है और ये COW BARN अभी जो है साइडों से रेडी नहीं हुआ है। ये प्लैंक्स पहले सारे उठा के अंदर रख दो क्योंकि एक एक करके अगर मैं यहाँ से लेके जाऊँगा तो ये COWS जो है बाहर भागेंगी। इतने में तो हो जाएगा काम, फटाफट से बंद करो। ये हो गया इस साइड का काम और अब जो है ये सेंटर वाला काम कर दूँ, ये भी ज़रूरी है क्योंकि इधर से ही बारिश का पानी आता है। और ये वाला क्यों नहीं बन रहा, इसमें क्या इशू हो गया, इसको भी अभी देखता हूँ। और यहाँ इन्होंने गोबर भी कर दिया है और ये तो PIG का हगा हुआ है। PIG कहाँ पे है? इधर एक आध PIG अभी रहता है क्या? ओ ये रहा, यहाँ पे घूम रहा है, ये इनमें मिक्स हो रखा है तो दिखा नहीं अलग से। तो ये वाला काम तो हो गया कंप्लीट। और इससे सही जो है नीचे जगह मिल जाएगी COWS को बैठने के लिए, क्योंकि COWS भी काफ़ी सारी हो गई हैं, अंदर तो आ नहीं पाएंगी, ये सारे में ही घूम रही हैं। और इनके खाने के लिए बाद में यहाँ पे मैं एक फूड ट्रफ और बना दूंगा। ऐसे एक फूड ट्रफ बना ही देता हूँ अभी इस साइड ना, या दूसरी साइड बनाऊँ, दूसरी साइड बनाता हूँ, वहाँ पे ज़्यादा ठीक रहेगा। तो ये रहा फूड ट्रफ, ये बना देता हूँ इस साइड, क्योंकि इस साइड ये ज़्यादा घूमती रहती हैं तो बाहर भी इनका खाने का इंतज़ाम हो जाएगा इसके नीचे। तो ये फूड ट्रफ हो गया और वाटर का ही बना ही देता हूँ एक साथ में। ये वाटर का हो गया। इसके लिए चाहिए कितने, सोलह प्लैंक चाहिए, इसके लिए सोलह प्लैंक चाहिए। प्लैंक्स की रिक्वायरमेंट काफ़ी ज़्यादा है, तो एक तो प्लैंक का ये पड़ा हुआ और भी जो है ले ही लेता हूँ यहाँ से। सारे प्लैंक्स तो जो है इसी काम में लग जाएंगे COW BARN के, तो कोई नहीं, पहले ये ज़रूरी है इसे कर लेता हूँ। घर का डेकोरेशन का काम तो मैं बाद में भी कर लूँगा, पहले COWS का देखना ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इनसे प्रॉफिट आने वाला है, ये मिल्क देने वाली है, तो उससे जो है अपना रैंच आगे बढ़ेगा। फूड ट्रफ हो गया रेडी, इसमें खाना भी आ गया और अब ये वाटर वाला भी रेडी कर देता हूँ। तो ये वाटर वाला भी रेडी हो गया, उसके अंदर पानी भी आ गया और COW BARN का काम तो आज के लिए कंप्लीट हो गया। अब बस यहाँ के लिए MILKING MACHINE लेके आनी है और दो CANS लेके आनी है और बाकी धीरे धीरे इस COW BARN में अपग्रेड तो होती ही रहेंगी जैसे जैसे COWS यहाँ बढ़ती रहेंगी। और अब जो है मैं पहले ये वाला काम कर लूँ, हनी बीस वाला, हनी बीस वाला, और उसके बाद फिर जो है घर वाला काम करना है। और वुड प्लैंक्स अभी हैं, काफ़ी सारे हैं, काम चल जाएगा अभी का। तो अभी मेटल पीसेस मुझे सबसे पहले तो जो है ग्रेन मिल और विंड मिल बनाने के लिए चाहिए, ये काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इनके चक्कर में पहले ही काफ़ी सारे मुर्गे मुर्गियाँ जो है मर चुके हैं। तो अब जो है इन्हें बनाना ही पड़ेगा क्योंकि अब अपने घोड़े के लिए भी खतरा है, घोड़े को अगर खाना नहीं मिला तो ये बेचारा रेस्ट इन पीस हो जाएगा। और ये अपना सबसे पहला एनिमल था जो मैं यहाँ पे लेके आया था इस वाले रेंच पे, तो ये तब से ही चले आ रहा है और इसका मैं ज़्यादा ध्यान भी नहीं रखा, बट ये फिर भी हेल्दी है, तो ये घोड़ा काफ़ी सही है और ये मुझे काफ़ी ज़्यादा सस्ते में मिल गया था।
और विंड मिल तो हो गई रेडी और ये ऊपर से घूमने भी लग गई। और अब जो है ग्रेन मिल को रेडी कर लेता हूँ। ग्रेन मिल भी हो गई रेडी और इसको फिल करने के लिए दो सौ डॉलर चाहिए और बैलेंस मेरे पास है ही नहीं। मेरे पास बैलेंस बचा है सिर्फ इक्कीस डॉलर, सारा का सारा बैलेंस अपना खर्च हो गया है। तो इसको फिल करने के लिए देखना पड़ेगा। अभी वैसे खाना चाहिए ज़रूरी जो है अपने घोड़े के लिए, और घोड़े के लिए खाली है, बिल्कुल भी खाना नहीं है। तो एक काम करता हूँ, यहाँ पे खाने के बैग तो रखे हुए हैं फिलहाल, जो है इसे खाने का बैग डालता हूँ तो इसका एक दिन का काम तो चल जाएगा। और एक दिन में जो है मैं कुछ ना कुछ करके थोड़ा बैलेंस तो इकट्ठा कर ही लूँगा, तो उससे जो है अपना काम बन जाएगा। ये वाली ग्रेन मिल स्टार्ट हो जाएगी। और पैसे इकट्ठे करने के लिए काफ़ी सारी चीज़ें हैं। मैं ये जो है गोट्स का मिल्क बेच सकता हूँ, COWS का मिल्क बेच सकता हूँ, इनका CHEESE बना के बेच सकता हूँ और पिग्स को सेल कर सकता हूँ। तो इनमें से जो है कोई सा भी ऑप्शन चूज़ कर लेंगे या फिर सारे ऑप्शन ही चूज़ कर लूँगा। और हनी भी वैसे जो है एक इसमें रेडी हो गया, हंड्रेड परसेंट तो आ रहा है, तो इसको भी निकाल लूँगा, इसको भी जो है सेल करके आ जाऊँगा। अभी फ़िलहाल काम कंप्लीट करते हैं, पहले तो इसको उतारने का ही देखना है। और अभी ये सारे के सारे मेटल पीस और प्लैंक चाहिए वहाँ पे घर पे, तो उधर ही लेके चलता हूँ। और ये मेरे को लग रहा है ऐसे जो है अपने आप ही गिर जाएगा। एक दो बार टक्कर मारता हूँ इसकी पेड़ वेड़ में ना ट्रक की, ये गिर जाएगा। वो पीछे ही घुस गया यार, वहाँ तक पहुँच गया, मैं यहाँ तक लेके आया था। फिर टक्कर वाला फॉर्मूला तो काम नहीं किया। इसको रिवर्स में टक्कर मारता हूँ तब शायद जो है निकल जाएगा। रिवर्स करके लेके आता हूँ, हाँ रिवर्स में निकल जाना चाहिए। और वैसे ही निकल गया शायद ये, या थोड़ा सा अटक रहा है। एक मिनट रिवर्स में टक्कर मारता हूँ पेड़ से। नहीं ऐसे भी नहीं निकला। अब थोड़ा सा ट्राई कर लूँ, मेरे को लग तो रहा है निकल जाएगा। नीचे की साइड तो आ गया है। यहाँ तक एक टायर तो बाहर निकल गया इसका, और ये फंसा ही हुआ है बुरे तरीके से। और ये इधर की साइड मुझे क्यों फंसा रहा है? अभी जो है इस ट्रक को थोड़ा सा हिलाता हूँ चला के ना, तब ये निकल जाएगा। हाँ निकल गया, चलो हो गया काम, उतर तो गया। और इसको थोड़ा सा ट्राई भी करके देख लेता हूँ कि ये जो है सही से काट भी रहा है नहीं काट रहा घास को, काट तो रहा है सही से। और ये मुझे मिलनी चाहिए इस गोट्स वाले BARN के अंदर, यहाँ पे जो है अंदर से सारी घास काटनी है। लाइटें ऑन कर लूँ तो फ़िलहाल अंधेरा हो गया, इसको यहीं छोड़ दूँ, इसको जो है बाद में यूज़ करूँगा, बाद में यहाँ से सारी घास काटूँगा। ये छोटे छोटे जो है गोट्स घूम रही हैं, घास में दिख ही नहीं रही। और अभी तो जो है अंधेरा इतना ज़्यादा हो गया, ऐसे तो काम हो ही नहीं पाएगा। मैं अंदर की लाइट्स ऑन कर लेता हूँ। ये वाली लाइट्स मैंने लगा रखी हैं, तीन है ये, एक यहाँ पे भी है, बाकी उसके अलावा मैंने एक लाइट शायद किचन के यहाँ पे भी लगाई थी, यहाँ पे नहीं लगाई। अभी इतनी लाइटें हैं इस घर में और एकदम से काफ़ी ज़्यादा अंधेरा हो गया है। तो अभी आज के लिए तो सो जाता हूँ, नेक्स्ट डे उठ के जो है इसका काम कंप्लीट करूँगा।
नेक्स्ट डे की सुबह हो गई और ये थोड़ा जल्दी ही उठ जाता है, सेवन फिफ्टी पे उठ गया। वैसे जल्दी नहीं उठ रहा, काफ़ी देर से उठ रहा है, सेवन फिफ्टी तो काफ़ी देर से होता है। और अभी यहाँ पे उजाला नहीं हुआ है क्योंकि बारिश का मौसम है, इसलिए बाहर जो है अंधेरा टाइप ही है। तो मैं यहाँ से काम करना स्टार्ट करता हूँ। ये COWS वाले बनाने हैं मेरे को, ये एक में जो है दस वुड प्लैंक लग जाते हैं, तो अभी दो ही काफ़ी हैं, इनको बना दूंगा। थोड़ा सा वुड प्लैंक की अभी कंजूसी करनी पड़ रही है क्योंकि जो है बाकी काम भी काफ़ी सारे रहते हैं जो कंप्लीट करने काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। और एक इसके लिए मेटल पीस चाहिए, एक मेटल पीस तो यहाँ पे पड़ा हुआ है, ये रहा, इसको लगा देता हूँ। एक ही मेटल पीस है खाली इसके अंदर, तो ये भी रेडी हो गया। ये अंदर से काम कंप्लीट करना स्टार्ट करता हूँ। ये वाला काम हो गया। इधर वुड प्लैंक तो सारे में लगा रखे हैं, मेटल पीस चाहिए इसके लिए। मेटल पीस तो पड़े हैं वहाँ पे, काफ़ी सारे बच गए हैं, मतलब सौ तो होंगे ही। तो ये सामने मैंने यहाँ पे अनलोड कर दिए थे, यहाँ से उठा के लेके चलता हूँ। और दो डब्बे तो मुझे दिख ही रहे हैं, एक में पचास हैं, इसमें भी पचास हैं, इसमें पच्चीस हैं, तो एक सौ पच्चीस तो हैं। मेटल पीस तो काफ़ी सारे रखे हैं अभी। ये फ्रंट वाले गमले जो है ये भी रेडी करता हूँ। ये गमले तो आज रेडी हो ही जाएंगे, इतना सामान तो बच ही जाएगा। और इसके लिए मेटल पीस हो गए, इसके भी हो गए, इसके भी हो गए, तो ये वाला काम भी कंप्लीट हो गया। ये वाला काम तो काफ़ी स्टार्टिंग से जो है ऐसे ही पड़ा हुआ था, अब जाके कंप्लीट हुआ है। और ये लाइटें बंद कर दूँ, ये लाइटों की तो ज़रूरत नहीं है। अब ऊपर चलता हूँ, ऊपर चल के जो है ये गमलों वाला काम कंप्लीट करता हूँ। इनके लिए जो है एक एक पीस मेटल का भी चाहिए सारों के लिए, दो दो चाहिए, तो दो इसमें लगा दूँ। नीचे से वुड प्लैंक उठा लूँ। वुड प्लैंक कितने चाहिए, दस दस चाहिए, एक को वुड प्लैंक कम पड़ जाएंगे। ये तो जो है काफ़ी सारे वुड प्लैंक की रिक्वायरमेंट है इनके लिए। वुड प्लैंक का काम तो हो गया, मेरे को लग रहे थे कम पड़ेंगे बट कम नहीं पड़े। और अगर थोड़े बहुत कम पड़ेंगे तो जो है तीन चार गमले रह जाएंगे, ज़्यादा रहेंगे नहीं। इधर के तो सारों में हो गया, इधर का भी हो गया, इधर का भी हो गया, सारे गमले ही बन गए यहाँ तक तो। यहाँ पे भी हो गया है, इसमें भी हो गया है, इसमें छः कम है तो इसका भी हो गया। और अब इसके बाद पाँच छः और बचे हैं, इसका हो गया। अब जो है बस एक ही वुड प्लैंक का पीस बचा है, सारे के सारे लग गए हैं। और इसमें भी दो ही पीस बचे हैं, तो इसके लिए छः पीस चाहिए, चार पीस कम पड़ गए, बाकी सब में तो जो है हो गए पूरे पूरे। और अब मैं ज़रा जो है सामने से कंक्रीट का बैग उठा लाऊँ और ये मेटल पीस उठा लाऊँ, ये सारे भी चाहिए होंगे। और एक तो यहाँ वुड प्लैंक पड़ा हुआ है, ये रहा। तो ये वाला गमलों का काम तो अपना फर्स्ट फ्लोर वाला सारा का सारा हो जाएगा। इसके लिए जो है अभी कितने बच रहे थे, छः हैं, इसमें चार और चाहिए, तो ये वाला काम भी कंप्लीट हो गया। और अब बस इसमें कंक्रीट लगा के और मेटल लगा के इन गमलों को रेडी कर देता हूँ। तो इधर से जो है मेटल सब में लग चुका, इधर भी लग चुका। ये मेटल जो है इस साइड से लगाना शुरू करता हूँ, सब में ही चाहिए होगा, दो दो पीस मेटल के। मेटल का काम तो हो गया और कंक्रीट का बैग रखा है नीचे। अब बस ये रेडी होना शुरू हो जाएंगे। इस साइड से रेडी करता हुआ चलता हूँ। ये भी हो गया रेडी, ये भी हो गया, और ये सही लगेंगे काफ़ी ज़्यादा रेडी होके। डेकोरेशन का काम तो काफ़ी सही है। और अभी मैं यहाँ पे लाइटें भी लगाने वाला हूँ। लाइटों की भी जो है काफ़ी अच्छी खासी ऑप्शन है। ट्यूब लाइट्स लगवाऊँगा कुछ तो बाहर, और कुछ जो है लैंप वाली लाइटें हैं वो लगाऊंगा।
चलो इधर का तो सारा का सारा काम कंप्लीट हो गया प्लांट्स का। अब एक बार जो है नीचे से देख लेता हूँ कैसे लग रहे हैं। ऐसे तो सही लग रहे हैं, बढ़िया है अपना जो है ये वाला घर सही लग रहा है। और अभी जब ऊपर के बन जाएंगे तब और भी सही लगेगा। और बाकी तो जो है इस घर में पेंट भी करना है, बट पेंट का काम तो यहाँ डिले होने वाला है क्योंकि बैलेंस काफ़ी कम है। पहले जो है सारा का सारा काम डेकोरेशन का होगा और उसके बाद जो है और भी अपने रेंज पे जरूरत पड़ती रहती है किसी काम की, वो कंप्लीट करूँगा और तब जाके इस घर का पेंट का काम करूँगा। तो भी कमेंट करके बताओ कि इस घर का काम पहले कंप्लीट करना चाहिए या फिर जो है इस वाले COW BARN का, क्योंकि इस वाले COW BARN में भी पेंट का काम भी रहता है और उसमें जो है छोटी मोटी चीज़ें अभी काफ़ी सारी और भी लगानी है और इसको हो सकता है थोड़ा सा मुझे और एक्सटेंड करना पड़े क्योंकि अभी ये फुल होने लग गया है। तो कमेंट करके बता देना कौन सा काम पहले कंप्लीट करूँ, उस वाले काम को मैं कंप्लीट कर दूंगा पहले। इस घर को करना होगा तो इस घर का जो है सारा का सारा काम इकट्ठा मैं जो है नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट कर दूंगा, पेंट वगैरह भी कर ही दूंगा। बाकी वीडियो पे कमेंट करा करो, कमेंट करके बताया करो कि वीडियो में जो है क्या क्या सही लगा, क्या सही नहीं लगा। और इस वीडियो पे जो है कोशिश करो कि ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कर सको ताकि मुझे पता चल सके कि जो है कैसी लग रही है वीडियो और वीडियो में जो है क्या क्या सजेशन है और मेरे को क्या क्या चेंजेस करने चाहिए। बाकी आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।